हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel vps lecture पर। दोस्तों आज class 12th Hindi ka paper, जिसमें आपको 100 में से 95 नंबर कैसे ला सकते हैं, आज मैं पूरा तरीका बताऊंगा कि हिंदी की तैयारी कैसे करें और कहां से कौन सी चीज़ को पढ़ना है। तो चलते हैं अपने वीडियो की ओर। स्टूडेंट, पहला जो क्वेश्चन पहले आपको मैं बता देता हूं, आपका पेपर 3 घंटे 15 मिनट का होता है। आपका पेपर को 3 घंटे 15 मिनट का होता है, जो कि 100 नंबर का होता है। class 12 वालों का 100 नंबर का पेपर होता है, 3 घंटे 15 मिनट का होता है। ठीक है, अब आपको चलते हैं क्वेश्चनों की ओर। ठीक है, पेपर किस प्रकार पूछा जाता है आपका। पहला जो क्वेश्चन आता है और दूसरा जो क्वेश्चन आता है उसमें 10 बहुविकल्पी प्रश्न दिए होते हैं, जो कि 10 नंबर के होते हैं। बहुविकल्पी प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं वो आपको दिखा देते हैं अभी। आपको पहला और क्वेश्चन दूसरा आपको इस प्रकार बहुविकल्पी पूछे जाएंगे। ठीक है, जो कि प्रत्येक बहुविकल्पी 1 नंबर का होगा, यानी 10 नंबर के आपके बहुविकल्पी हो जाएंगे, आप देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरा कैसा पूछा जाने वाला है। क्वेश्चन नंबर तीसरा जो पूछा जाएगा वो गद्यांश की व्याख्या पूछेगा, जिसमें आपको क्या करना है, गद्यांश की व्याख्या पूछेगा। आपको मात्र शुरुआत के ये 4 चैप्टरों की व्याख्या को तैयार कर लेना है। क्या कर लेना है, शुरुआत की ये 4 व्याख्याओं के चैप्टर को तैयार कर लेना है, जिससे आपकी व्याख्या शुरुआत के 4 चैप्टरों से ही पूछी जाती है। ठीक है, तो आपको तैयार कर लेना है और व्याख्या किस प्रकार आती है आपको दिखा देते हैं। देख सकते हैं व्याख्या आपको 2 दी जाएंगी, एक ए होगी और एक अथवा में दी जाएगी। क्वेश्चन नंबर 3 में आपको 2 व्याख्या मिलेंगी, जिसमें आपको अथवा में एक व्याख्या दी होगी। इन दोनों में से आपको एक ही करनी है। देखो शुरुआत के 4 चैप्टर से इन दोनों में से एक पूछी जाएगी। और व्याख्या कितने नंबर की आएगी, व्याख्या में 2 नंबर का संदर्भ आएगा। मैंने आपको वीडियो डाल दिया है संदर्भ कैसे लिखना है, इसका वीडियो मैंने अभी डाल दिया, ठीक है, 2-4 दिन में के अंदर में। और 5 नंबर की आपके जो क्वेश्चन आएंगे वो लिखने, यानी 10 नंबर की आपकी व्याख्या आएगी। तो मैंने देखो आपका 10 नंबर ये और 10 नंबर ऊपर बहुविकल्पी का 20 नंबर आपका पक्का हो गया। ठीक है, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौथा कैसा आता है। क्वेश्चन नंबर चौथा जो आता है पद्यांश की व्याख्या, जिसमें आपको शुरुआत के 4 चैप्टर ही पढ़ने हैं। इसमें भी आपको शुरुआत के 4 ही चैप्टर पढ़ने हैं। तो देखते हैं पद्यांश की व्याख्या किस प्रकार पूछी जाती है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की ओर। क्वेश्चन नंबर 4 आप देख सकते हैं, इसमें भी आपको 2 व्याख्या मिलेंगी। कितनी व्याख्या मिलेंगी? 2, जिसमें से आपको एक ही करनी होगी। आप देख सकते हैं इस प्रकार आपकी व्याख्या पूछी जाएगी, जिसमें संदर्भ होगा। ये भी दोस्तों आपकी 10 नंबर की होगी। कितने नंबर की होगी? 10 नंबर की। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर 5 की ओर बढ़ते हैं, ये किस प्रकार पूछा जाएगा।
क्वेश्चन नंबर पाँच और क्वेश्चन नंबर छः आपको किस प्रकार तैयार करना है, जिस प्रकार मैं बताऊँ आपको उसी तरीके से तैयार करना है। अगर आपने ये छः जीवन परिचय याद कर लिए तो पक्का गारंटी के साथ आपका दस नंबर बिल्कुल पक्का हो जाएगा। इन छः जीवन के पेपर से ये छः जीवन परिचय जो बताऊंगा पेपर में गारंटी सौ परसेंट गारंटी है। अगर नहीं आते हैं तो हमारे चैनल को डिसलाइक कर जाना, ठीक है, हमारे यूट्यूब चैनल के वीडियो को डिसलाइक कर देना, ठीक है। तो साहित्यिक परिचय में आपको ये तीन जीव साहित्यिक परिचय करने हैं, वासुदेव शरण अग्रवाल का, आचार्य हजारी प्रसाद का, एपीजे अब्दुल कलाम का। और साहित्यिक परिचय में क्वेश्चन नंबर जो छः में होंगे इसमें लेखक के होंगे, इसमें कवि के होंगे अयोध्या सिंह उपाध्याय, हरिऔध, जयशंकर प्रसाद और महादेवी वर्मा। आपको इतने ही छः जीवन परिचय याद करने हैं, आपका दस नंबर पक्का हो जाएगा। और साहित्यिक परिचय किस प्रकार पूछे जाते हैं मैं बता देता हूँ। साहित्यिक परिचय आप देख सकते हैं, इस प्रकार आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा जो कि पाँच नंबर का होगा, उनकी प्रमुख रचना है, ठीक है। देख सकते हैं आपको इसमें दो मिल रहे हैं जो मैंने बताए हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छः आपको किस प्रकार पूछा जाएगा, क्वेश्चन नंबर पाँच में का मतलब खा इस किस प्रकार पूछा जाएगा, इसमें आपको देख सकते हैं, इसमें भी हमारा एक मिल रहा है, ठीक है। तो आपका ये दस नंबर बिल्कुल पक्का हो जाएगा। अगर आपने साहित्यिक परिचय की वीडियो नहीं देखी है, मैंने डाल दी है अपने चैनल पर, आप जाइए देख सकते हैं जाके, ठीक है। मैंने चैनल पर सभी साहित्यिक परिचय डाल दिए हैं class 12th की, ठीक है। जो क्वेश्चन नंबर छः होगा, क्वेश्चन नंबर छः होगा जिसमें आपको पंचलाइट और बहादुर खानी को अच्छी तरीके से पढ़ना है। तो पंचलाइट और बहादुर कहानी में क्या पढ़ें जिससे आपका पाँच नंबर बिल्कुल क्लियर हो जाए। तो आपको क्या पढ़ना है, ये तीन चीज़ें पढ़ लीजिए जिससे बाहर क्वेश्चन पूछा ही नहीं जा सकता। आपको पाठ और कहानी का सारांश और कथा वस्तु पढ़ लेनी है, कहानी का उद्देश्य, कहानी के विशिष्ट की विवेचना, आपको ये तीन चीज़ें पढ़ लेनी है दोनों चैप्टर की, जिससे आपका पाँच नंबर क्लियर हो जाए। तो क्वेश्चन किस प्रकार पूछा जाता है मैं ये भी बता देता हूँ आपको। क्वेश्चन आपके में देखते हैं, छठवां ऐसे आता है, पंचलाइट अथवा बहादुर कहानी का उद्देश्य प्रकाश डालिए। देखो मैंने बता दिया आपको कहानी का उद्देश्य, ये मैंने आपको बताया है। तीन क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे जो कि आपके पाँच नंबर अथवा में होंगे, लेकिन आपको एक ही करना होगा। देखो सारांश भी पूछा गया है, ठीक है, आपको इसमें से एक ही करना होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सात की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सात होगा जो कि खंड काव्य के आधार पर होगा। खंड काव्य जिस जो जिले में आपके खंड काव्य है उसी को आपको पढ़ लेना है, ठीक है। और आपका इससे भी आपका कितने नंबर का आता है, ठीक है, ये भी आपका पाँच नंबर का आता है, पाँच नंबर इससे भी आपका पक्का हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर आठ जो कि खंड खा से स्टार्ट होता है, जिसमें आपको संदर्भ सहित हिंदी अनुवाद करना है। यहाँ पर आपको दो व्याख्या मिलेंगी जिसमें से आपको एक व्याख्या करनी होगी, वो कितने नंबर की होती है चल तो देखते हैं। आप देख सकते हैं इसमें व्याख्या आपको दो मिली है, एक ये और एक ये। कितने नंबर की? ये सात नंबर की, जिसमें दो नंबर का आपको संदर्भ मिला है। ये संदर्भ लिखना मैंने आपको सिखा दिया, आपका दो नंबर पक्का हो गया, ठीक है। तो आपको इन दोनों में से एक ही करनी है जो कि आपकी सात नंबर पक्का हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर नौ में भी आपको देखो, क्वेश्चन नंबर आठ में के का में आपको दो मिलेगा, ठीक है, जिसमें आपको एक करना है। खा में भी आपको दो मिलेगा, ये श्लोक की व्याख्या मिलेगी, इसमें भी आपको एक करना है और सात नंबर आपका पक्का हो जाएगा, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर नौ की ओर बढ़ते हैं, किस प्रकार पूछा जाएगा।
क्वेश्चन नंबर नौ जो कि मुहावरे और लोकोक्तियों का होगा, आप देख सकते हैं किस प्रकार पूछा जाएगा। इस प्रकार आपके में पूछा जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित मुहावरे और लोकोक्तियों में से किसी एक का मतलब आपको चार मिलेंगी, जिसमें से आपको एक का अर्थ लिखना होगा, जिससे आपका दो नंबर पक्का हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दसवें का का क्या पूछा जाएगा आपको मैं यहीं से बता देता हूँ। आपको संधि विच्छेद पूछे जाएंगे तीन नंबर की, ठीक है। आपको ये बिल्कुल क्लियर कर लेनी है, ये भी बहुविकल्पी ही पूछी जाएगी। दसवीं के खामे भी आपको बहुविकल्पी पूछी जाएंगी, विभक्ति और वचन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह जो कि आपको शब्दों का सही मिलान करना होगा, जिसमें एक एक नंबर का होगा, ये भी आपको बहुविकल्पी पूछा जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवें का खा, ये भी आपको बहुविकल्पी पूछा जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवें का गा में भी आपको बहुविकल्पी पूछा जाएगा और क्वेश्चन नंबर ग्यारहवें के गा में भी आपको बहुविकल्पी। अब क्वेश्चन नंबर बारह, आपको क्वेश्चन नंबर बारह जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, छः नंबर का आता है। मैंने ये क्वेश्चन नंबर बारह बिल्कुल ही कंप्लीट किया है मात्र पाँच से छः दिन में। आप हमारे चैनल के अंदर जाइए और देख सकते हैं, मैंने सभी रस और अलंकार और छंद तीनों को मैंने क्लियर करा दिया है, ठीक है। और आप उदाहरण सहित आप इसको देख सकते हैं, याद भी कर सकते हैं। छः नंबर आपका पक्का हो जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं, ठीक है। आपको रस पहले में मिलेगा दो नंबर का और अलंकार, ठीक है, दोहा छंद की परिभाषा, कुंडली छंद की, इसमें से आपको एक ही करना होगा, दो मिलेंगे इसमें एक ही करना। क्वेश्चन नंबर तेरह जिसमें आपको पत्र लिखना होगा, जो कि आपका कितने नंबर का होगा, छः नंबर का होगा। कितने नंबर का होगा, छः नंबर का, ठीक है। आपको दो पत्र मिलेंगे जिसमें से आपको एक ही करना होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह जो कि नौ नंबर का होगा, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो यही है। और आप के लिए मैंने एक वीडियो बनाया है निबंध सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट class 12th की, आप जाइए चैनल के अंदर आपको मिल जाएगा। अगर जो निबंध मैंने बताए हैं आपको केवल उन्हीं को याद करना है, अगर आपने उन्हीं को याद कर लिया तो पक्का आपका नौ नंबर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा तो एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तो इसी के साथ धन्यवाद।